बताओ सर, पहली बार 95 डिग्री का कोण कब बनेगा?
जय हिंद स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं आप बेहतर होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। रीजनिंग की क्लास में जैसे हम अभी तक clock के बारे में पढ़ते आ रहे थे, आज हम उसको क्या करते हैं, हम उसके सारे कॉन्सेप्ट को कंप्लीट करते हैं और लास्ट क्लास के तौर पे हम जानते हैं कि clock के अंदर और कौन-कौन से कॉन्सेप्ट निकल कर आते हैं। ठीक, एक बात और ध्यान में रखेंगे, अभी तक जो हमने clock के बारे में कॉन्सेप्ट करे हैं और उनके क्या क्वेश्चन जो है मोस्टली डिस्कस करे हैं, उन्हीं को हम आज की क्लास में क्या कर रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं। और रीजनिंग के संबंध में अभी तक जो हमने क्या-क्या है डिस्कस कर चुके हैं, तो आप समझेंगे clock के अंदर आपने clock में सर आपने इमेज के बारे में, फॉर्मेशन के बारे में जान लिया है, आपने एंगल के अकॉर्डिंग टाइम को और टाइम के अकॉर्डिंग एंगल को जो है निकालना आप सीख चुके हैं। यहाँ पर आप ये भी जान चुके हैं कि 0 डिग्री, 180 डिग्री और 90 डिग्री इनके बारे में क्या इसका महत्व रहता है, है ना। घड़ी के अंदर कब हमारी सुइयां एक स्ट्रेट लाइन में होती हैं, कब एक दूसरे के क्या होती हैं, विपरीत होती हैं, कब एक समान दिशा में होती हैं, संपाती होती हैं, ये सब चीजें जो हैं हम जान चुके हैं। हमने ये भी जान लिया है कि हमारी जो घड़ियों में जो कोई भी एंगल होता है, अगर घंटे की बात कर रहे हैं तो एक घंटे में कोई भी एंगल दो बार बनता है, बस 0 डिग्री और 180 डिग्री को छोड़कर। ठीक है, इसमें आपने ये भी जान लिया है कि 0 डिग्री, 180 डिग्री और 90 डिग्री, मतलब कि हमारे विपरीत कोण, मतलब विपरीत दिशा में जो आपके एंगल होते हैं, समान दिशा में और समकोण दिशा में, मैंने आपको क्लियर करके रखा हुआ है कि सर अगर 0 डिग्री का एंगल है, एक घंटे में एक बार बनेगा। अब अगर हमारा समय पार होता है किस तरीके से, 0 डिग्री के आकार अकॉर्डिंग 12 बजेगा, अगर हमारे टाइम में 12 बजे का, अ, अ, क्या बोल रहा हूं, टाइम अगर निकल के आता है तो आपको क्या करना होता है, उसमें से एक को क्या कर देना होता है, माइनस कर देना होता है। ठीक है, वैसे ही अगर हम बात करें 180 डिग्री की, तो 180 डिग्री का एंगल केवल और केवल 6 बजे के टाइम पर ही बनता है। तो अगर आपके समय में 24 घंटे, 22 घंटे या 23 घंटे में चौबीस, अ, छह बजे का समय निकल कर आता है तो आपको क्या कर देना है, उसमें से भी एंगल में से उसको क्या कर देना है, एक को माइनस कर देना है, ताकि क्या निकलेगा आपका, जितनी बार 6 बजे का टाइम आएगा उतनी बार आप क्या कर देंगे, उसको माइनस करते हुए चले जाएंगे। फिर उसके बाद दूसरी चीज यही है कि सर अगर हमारा 90 डिग्री का एंगल बन रहा है तो 90 डिग्री एक घंटे में दो बार बनता है, तो आप उसी प्रकार से क्या कहोगे कि 90 डिग्री के एंगल में एक घंटे में कितनी बार बन रहा है, दो बार। तो उसी आधार पर अगर आपका समय जितनी बार 3 बजे और 9 बजे का समय अगर आपका क्या आता है, निकल कर आता है, तो जितनी बार आपका 3 बजे और 9 बजे का समय निकल के आ रहा है तो उस हिसाब से आप क्या करेंगे, 2 को माइनस करते हुए चले जाएंगे। ठीक है, अगर आपका मान के चलिए तीन बजे का समय आ रहा है तो आप एक माइनस कर रहे हैं, और अगर आपका तीन और नौ दोनों बार समय आ रहे हैं तो आपका करना है दो को माइनस करना है। ठीक, हमने ये भी जान लिया था कि सर हमारा जीरो डिग्री, नाइन्टी डिग्री और हमारा वन एटी डिग्री एक घंटे में, मतलब कि चौबीस घंटे में, बारह घंटे में कितनी बार जो है इनका फॉर्मेशन निकल कर आता है, है ना। आज की जो हमारी क्लास रहेगी सर, इसके बारे में आज का जो हमारा कॉन्सेप्ट रहेगा, कॉन्सेप्ट में हमारा पहला क्वेश्चन आपके सामने मैं पहले ही दे देता हूं कि सर यहां पे तीन बजे और चार बजे के बीच में कम मिनट की सुइयां जो है घंटे की सुई से सात मिनट आगे होगी या सात मिनट क्या होगी, पीछे होगी। ये हमारा कॉन्सेप्ट यहां पर निकल के आता है। अब मेरी बात क्लियर रखना, दिमाग में बैठा के रखना कि कब हमारी घंटे की सुई सात मिनट आगे सात मिनट पीछे है, यानी कि आपकी कब धीमी है कभी तेज है, ये सारे कॉन्सेप्ट अब हमारी जो है निकल के आते हैं। ये कॉन्सेप्ट रहता है आपका हाँ जी clock में। अब जो हम कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाले हैं, जो अब पढ़ने वाले हैं clock में, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट हमारा क्या है, ये कॉन्सेप्ट हमारा रहता है खराब घड़ी के, यानी कि जब घड़ी हमारी क्या होती है, जब हमारे क्वेश्चन क्या बनते हैं खराब घड़ी के आधार पर, जब हमारे क्या बनना है क्वेश्चन निकल कर आ रहे हैं। आप समझेंगे कि सर यहां पर क्वेश्चन जो निकल कर आ रहे हैं खराब घड़ी के आधार पर, इसमें एक चीज बिल्कुल कॉमन के तौर पर है सर, यहां पर तीन टाइप के जो है आपके क्वेश्चन निकल के आते हैं। क्या बोल रहा हूं, तीन टाइप के क्वेश्चन जो है निकल के आते हैं जब आपकी घड़ी क्या हो, धीमी हो या फिर तेज हो। आपसे ये बोला जाए आपकी घड़ी क्या हो, धीमी हो या फिर आपकी घड़ी क्या हो, तेज हो। इसमें फिर आपका सेकंड क्वेश्चन जो निकल के आता है वो ये रहता है, इसमें आपके, इसमें जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका निकल के आता है वो क्या रहता है सर, आप कहेंगे कि यहां पर एक कॉन्सेप्ट और निकल के आता है जब आपकी घड़ी क्या हो, आगे हो या पीछे हो। और जो लास्ट आपका जो टाइप है, यहां पे घड़ी का सही समय कब दिखाएगी, जब आप कोई एक घड़ी क्या हो, खराब हो और एक मतलब एक घड़ी सही समय दिखा रही है और एक गलत समय, तो हमें बताना है कि दोनों समान घड़ियां सही समय कब दिखाती हैं। क्या बोल रहा हूं, यहां पे सही सही समय और गलत समय के बीच में क्या करना जा रहा है, संबंध स्थापित किया जा रहा है। तो हमें ये बताना होता है कि इस क्वेश्चन में कि हमारे लिए, क्या बोल रहा हूं मैं, हमारे लिए सही समय और गलत समय के संबंध में क्या क्वेश्चन है। अगर मैं सबसे पहले टाइप की बात कर रहा हूं जहां पे जब घड़ी क्या होती है हमारी धीमी हो या फिर तेज हो, क्या बोल रहा हूं मैं, कौन सी घड़ी हमारी क्या है, धीमी है या फिर हमारी घड़ी तेज है, इसके बारे में हमें पता करना होता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हमारे कॉन्सेप्ट्स का यूज करते हैं कि हमारे क्या कॉन्सेप्ट जो है निकल कर आ रहे हैं। ठीक है, तो आप क्या कहोगे सर आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर एक फॉर्मूला निकाल कर, मतलब धीमी और तेज के लिए एक फॉर्मूला लिखना होता है। वो फॉर्मूला क्या होता है सर, आप कुछ कुछ नहीं कहेंगे, फॉर्मूला आपका जो निकल कर आएगा वो ये रहेगा आपके सामने। ठीक है, तो मैंने क्या बोल रहा हूं कि पहला कॉन्सेप्ट चलिए हम क्या जान रहे हैं कि आगे या पीछे कि कितने आगे है कितने पीछे है। ठीक है, कितने द-, अ, सात मिनट आगे है सात मिनट पीछे। तो इसके लिए एक फॉर्मूला ये निकल के आता है सर, आप खुद कहेंगे कि इसके लिए सिंपल सा फॉर्मूला है क्या, पैंसठ, अ, अपॉन में पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह माइनस अपॉन में, मैं एक काम करता हूँ, अ, इसे मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। क्या कह रहा हूँ, इस कॉन्सेप्ट में आप ये जानोगे कि सर हमारी घड़ी कितनी आगे है कितनी पीछे है। ठीक है, क्या बोल रहा हूँ मैं, हमारी घड़ी कितनी आगे है या कितनी पीछे है, इसके आधार पर एक कॉन्सेप्ट ये निकलता है। सर आप कहोगे कि सिंपल सी बात है, इसमें एक फॉर्मूला निकलता है सर क्या, पैंसठ अप सही पाँच बटे ग्यारह माइनस दिया गया समय अपॉन में ऐसा क्यों है? घड़ी का जो पहला टाइप है जहां पर आप क्या निकाल रहे हैं कि यहां पर हमारा कि जब हमारी घड़ी क्या है, खराब है, और ख़राब घड़ी के संबंध में आप क्या बोल रहे हो कि यहाँ पर आपसे ये पूछा जाए कि हमारी घड़ी इतनी आगे है, इतनी पीछे है, तो इसमें आपको क्लियर रखना है कि कोई भी घड़ी का जो समय है वो केवल और केवल कहाँ से देखा जाता है कि कितनी वो आगे है कितनी पीछे है, सर पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह से। मुख्यतः पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह से जो है आप क्या कहते हो कि घड़ी की सुइयां, हमारी जो मिनट की सुई, घंटे की सुई, वो कितने मिनट आगे है या कितने मिनट पीछे है। आप क्लियर रखना, अगर आपका टाइम, मैं क्या बोल रहा हूं, आप जो भी कंपैरिजन कर रहे हैं वो आप किससे देख रहे हैं, पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह से। तो आप क्या कह रहे हो कि अगर आपका टाइम, क्या कह रहा हूं मैं, अगर आपका टाइम, क्या कह रहा हूं कि अगर आपका टाइम पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह से क्या आता है, पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह से क्या आ रहा है आपका, कम आ रहा है, क्या आ रहा है आपका टाइम, जो सही समय होता है वो पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह का समय दिखाया जाता है। तो मैं क्या कह रहा हूं, अगर आपका टाइम जो है पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह से कम आ रहा है तो आपकी घड़ी क्या है, धीमी है। और वहीं बोल रहा हूं कि अगर आपका टाइम पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह से क्या आता है, पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह से क्या आ रहा है, अधिक आ रहा है, तो घड़ी क्या है आपकी, तेज है। ठीक, ये याद रखना, ये ऐसा क्यों आ रहा है, क्योंकि आपको हमेशा याद रखना है कि हमारी घड़ी कितनी आगे है कितनी पीछे है, इसका फॉर्मेशन केवल और केवल इस आधार पर देखा जाता है कि घड़ी का सही समय क्या होता है, पैंसठ से पाँच बटे ग्यारह। इसके आधार पर हम क्या करते हैं, हमारी घड़ी के समय को चेक करते हैं कि हमारी घड़ी कितनी आगे है या कितनी पीछे है। तो आप क्लियर रखिएगा कि घड़ी के समय के अकॉर्डिंग कि घड़ी अगर पैंसठ, क्योंकि आपको मालूम है कि हमारी घड़ी की सुइयां जो होती हैं वो दो आधार पर मिलती हैं, पहले तो वो समान दिखा दिशाएं दिखाती हैं और फिर उसके बाद समान दिशाएं दिखाने के बाद वो आगे जाती हैं और पीछे जाती हैं। तो आप यही क्लियर है कि घड़ी की सुइयों की दिशा, अगर मतलब घड़ी की सुइयों का टाइम जो है पैंसठ से पाँच बटे ग्यारह से क्या है, कम है तो घड़ी धीमी है, और पैंसठ से पाँच बटे ग्यारह से अधिक है तो घड़ी क्या होगी हमारी, तेज होगी, है ना। तो इस आधार पर हमारे लिए सबसे पहला कॉन्सेप्ट और सबसे पहला क्वेश्चन यही है कि अगर आपसे टाइम पूछा जाए और कहा जाए कि घड़ी आपसे इतने मिनट पीछे है या इतने मिनट आगे है, तो उसके लिए आपको कुछ नहीं है, एक फॉर्मूला दे रहा हूं मैं आपको। इस फॉर्मूले की मदद से आप किसी भी समय को निकाल सकते हैं कि जहां पर हमारी घड़ी कितनी समय जल, मतलब तेज आ रही है या फिर आपका कम हो रहा है। ठीक है, अब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करने आ रहे हैं तो सॉल्व कैसे करेंगे, तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है।
कि तीन और चार बजे के बीच में कब मिनट की सुई और घंटे की सुई से क्या होगी, सात मिनट आगे होगी। क्वेश्चन क्या है कि तीन और चार बजे के बीच में कब घंटे की सुई, क्या बोल रहा हूं मैं, कब मिनट की सुई घंटे की सुई से क्या होगी, सात मिनट आगे होगी, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। अब कितने मिनट आगे की बात कर रहा है सर, सात मिनट। कितने मिनट, सात मिनट आगे होगी। कब घंटे की सुई मिनट की सुई से कितने मिनट, सात मिनट आगे होगी, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। अब क्वेश्चन को जाने और समझते हैं कि आपको मालूम है कि कब ऐसा होगा कि जब वो सात मिनट आगे होंगी। अब मेरी बात समझिएगा, टाइम कहां से जा रहा है सर, तीन से चार, ठीक है, तीन से क्या जा रहा है, चार। लेकिन बात यह आती है कि इसमें कौन सा क्वेश्चन हमारा अप्लाई होगा, मतलब कौन सा कॉन्सेप्ट अप्लाई होगा। देखिएगा अभी जैसे हम पुराना क्वेश्चन को करते आ रहे हैं वैसे ही हम करेंगे, और कुछ नहीं है कि यहां पर पूछा जा रहा है कि कब सात मिनट आगे, मतलब एंगल जो बनने वाला है। देखिए समझ लीजिएगा क्वेश्चन को, टाइम क्या दे रहा है हमारे तीन से चार, लेकिन हम अभी इसमें जो पैंसठ पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह माइनस दिया गया समय अपॉइंटमेंट दिया गया समय मल्टीप्लाई कुल टाइम, इससे हम अभी इससे सॉल्व नहीं करेंगे। हम कैसे सॉल्व करेंगे सर, दिए गए हमारे समय से, क्या दो बटे ग्यारह A one plus minus A two. अब मेरी बात समझना, यहां पर क्या बोला जा रहा है, घंटे की सुई मिनट की सुई से, यानी कि घंटे की सुई जो है मिनट की सुई से सात मिनट आगे होगी। यानी कि आप समझ रहे हैं कि कब मिनट, सॉरी, कब मिनट की सुई घंटे की सुई से, मतलब कि मिनट की सुई पार कर रही है, तो पार कर रही है तो कितने डिग्री का एंगल बना रही है, अब ये भी तो क्लियर करना है। देखिए हमको मालूम होना है चाहिए कि ए टू क्या होता है सर, ए टू होता है हमारा दिया गया एंगल, दिया गया कोण। ए वन क्या होता है सर, आप कहोगे ए वन होता है हमारा जो निकालना है हमें, निकालने वाला कोण, मतलब कि जो हमें कोण जो है निकालना होता है। कैसे निकालेंगे, सिंपल सी बात। देखिए दिया गया कोण क्या है सर, आप क्या कह रहे हो कि मिनट की सुई इस बार जो है आ, क्या करती है, मिनट की सुई घंटे की सुई को सात मिनट आगे है, यानी कि सर सात मिनट। और मिनट की चाल क्या होती है, मिनट की चाल होती है छह डिग्री पर मिनट, है ना।
मिनट की सुई एक मिनट में छह डिग्री पर मिनट के हिसाब से चलती है, तो उस प्रकार से सात मिनट में कितनी चलेगी, सात इंटू छह डिग्री बयालीस डिग्री, यानी कि कितने डिग्री का कोण बनेगा, बयालीस डिग्री का। फिर उसके बाद ए वन का मान क्या होगा, ए वन का मान सिंपल सी बात है सर, तीन से चार के बीच में टाइम है, तीन से चार के बीच में यानी थर्टी आवर्स, तीस मल्टीप्लाई कितना, तीन, नब्बे डिग्री। अब करते हैं सॉल्व। देखिए अब मेरी बात समझिएगा, अब मेरी बात ध्यानपूर्वक समझिए क्वेश्चन के according. Sir A one A two का मान निकल गया है। अब ये बात आती है कि सर यहाँ प्लस होगा या माइनस होगा। मेरी बात सुनिएगा, घंटे की मिनट की सुई घंटे की सुई को पार कर रही है। मैंने आपको समझाया था जब भी मिनट की सुई घंटे की सुई को क्या करती है, पार करती है, तो हमेशा क्या होता है, प्लस निकलता है। क्या निकलता है, प्लस। ठीक है, चलिए करते हैं हम सॉल्व। कितना हो जाएगा, नौ चार, हमारा कितना हो जाएगा, नौ चार दस ग्यारह बारह, है ना। आ, कितना हो जाएगा, नौ चार कितना हो जाएगा हमारा, तेरह। ओके, ग्यारह एक कम ग्यारह, ठीक है, कितने बच रहे हैं, दो, ग्यारह दूनी बाईस, बारह दूनी चौबीस। सर ये जो चौबीस का समय है ना, ये असल में कितने का समय बता रहा है सर, ये बता रहा है हमारे तीन बज के चौबीस मिनट का समय। ये वक्त समय बता रहा है तीन बज के चौबीस मिनट का समय जो है हमें बता रहा है कि कब हमारी घंटे की मिनट की सुई घंटे की सुई को आगे करती है। सर फॉर्मूला बस यही लगेगा, कौन सा वाला, दो सही एक, दो बटे ग्यारह सही, A one plus plus minus A two. मैंने आपको क्लियर करके रखा है कि अगर मिनट की सुई घंटे की सुई को आगे करती है तो प्लस, मिनट की सुई घंटे की सुई को पीछे कर रही है तो माइनस। क्यों? क्योंकि एक घंटे में कोई भी एंगल कितनी बार बनता है, दो बार बनता है। लेकिन अभी जो हमने पहले कॉन्सेप्ट समझा था कि जब हमारी घड़ी क्या होती है, खराब होती है, तो उसके संबंध में आपको मैंने क्लियर समझा था कि यहाँ पे तीन टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। तीन टाइप के कैसे, कि पहला टाइप ये समझते हैं कि जब घड़ी क्या हो रही है, धीमी व तेज, यानी कि हम क्या कह रहे हैं, धीमी व तेज के आधार पर, तो आप क्या कह रहे हो, पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह माइनस दिया गया समय अपॉन में दिया गया समय कुल घंटे। ये फॉर्मूला आपको बताने के लिए कि घड़ी आपकी कितनी धीमी है या कितनी तेज है, है ना।
तीन और चार बजे के बीच में कब मिनट की सुई घंटे की सुई से चार मिनट पीछे होगी। अब देखिए इसमें हमारा वही पुराना कॉन्सेप्ट दो बटे ग्यारह A one plus minus A two, क्या लगाएंगे हम इसमें भी फॉर्मूला क्या लगाएंगे हम, दो बटे ग्यारह। अब मेरी बात समझना, यहां पे बोला जा रहा है कि कब मिनट की सुई घंटे की सुई से चार मिनट पीछे होगी, यानी कि सर जो मिनट की सुई है घंटे की सुई से क्या है, पीछे जा रही है। क्या जा रही है, पीछे में जा रही है। तो आप क्या बोलोगे कि सर कुछ नहीं करना है, फॉर्मूला आपके सामने है। पहली बात तो हम निकालेंगे क्या, ए टू। ए टू क्या होता है, दिया गया कोण। दिया गया कोण क्या है, सुई कितनी है, चार मिनट। कितनी मिनट की सुई घंटे की सुई से चार मिनट पीछे है। कितने मिनट, और मिनट की सुई की चाल क्या होती है सर, मिनट की सुई की चाल होती है आपकी छह डिग्री पर छह डिग्री पर मिनट। तो इस आधार पर छह डिग्री पर मिनट जो आपकी मिनट की सुई की चाल होती है एक मिनट में, तो चार मिनट में कितनी हो जाएगी सर, चार इंटू छह चौबीस डिग्री। क्लियर। अब आप क्या कहोगे, अब आप क्या कहोगे कि सर इतनी तो आपकी वैल्यू आ गई चौबीस डिग्री, ये क्या ए टू का मान, ए वन का मान क्या है सर, तीन और चार। क्या बोल रहा है वो, तीन और चार। तीन और चार के अकॉर्डिंग पूछा जा रहा है आपसे सर, तीन और चार के अकॉर्डिंग है तो सिंपल सी बात है, ए वन का मान क्या हो जाएगा सर, आप कहोगे तीस आवर्स यानी कि तीस मल्टीप्लाई तीन यानी कि नब्बे। अब मेरी बात समझिएगा सर, ए वन का मान निकल चुका है, फॉर्मूला लगाते हैं दो बटे ग्यारह, ए वन का मान कितना है सर, ए वन का मान है आपका नाइन्टी, ए टू का मान कितना है आपका चौबीस, लेकिन इस बार प्लस होगा या माइनस। बात को ध्यानपूर्वक समझें कि यहां पे मिनट की सुई घंटे की सुई से चार मिनट पीछे, और जब पीछे की बात की जा रही है तो आपने बोला था कि जब भी पीछे की बात हो रही है तो हमेशा याद रखना माइनस लेते हैं हम। क्या बोल रहे हैं हम, माइनस। तो 90 माइनस चौबीस की वैल्यू क्या हो जाएगी सर, आप कुछ नहीं कहेंगे कि ये कहेंगे कि सर 90 माइनस चौबीस यानी दो बटे ग्यारह मल्टीप्लाई में नब्बे माइनस चौबीस की वैल्यू क्या बनेगी। हाँ जी, मैं थोड़ा सा ऊपर ले लेता हूं।
क्या बोला मैंने? दो बटे ग्यारह। हम्म, कितनी हो गई वैल्यू? दस में से चार गए हमारे छह, कितने बचे? आठ, आठ में से दो गए हमारे ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह छह छियासठ, छह दूनी बारह। ये हमारा टाइम निकल गया। तो आप क्या बोलोगे, तीन से चार का समय दे रहा है तो तीन बज के बारह मिनट पर हमारी मिनट की सुई घंटे की सुई से क्या होगी, चार मिनट पीछे होगी। तो क्या समय होगा? ऑप्शन डी, तीन बज के बारह मिनट का हमारा क्या निकलेगा, सही आंसर निकलेगा कि तीन बज के बारह मिनट हमारा राइट आंसर है, है ना। रवि की घड़ी की दुकान में ओके, क्या बोल रहा हूं मैं कि रवि की घड़ी की दुकान में दो दीवार घड़ियां, क्या बोल रहा हूं मैं, दो दीवार मरम्मत के लिए लाई गई। एक घड़ी में कुक्कू प्रत्येक 16 मिनट बाद बाहर निकलती है, जबकि दूसरी में कुक्कू प्रत्येक 18 मिनट बाद क्या होती है, बाहर निकलती है। तो यदि दोनों कुक्कू 12 बजे बाहर निकली तो फिर वे दोनों एक साथ कब बाहर निकलेंगी, ये हमें बताना है। क्या बोल रहा हूं मैं, इस क्वेश्चन में आपसे बस ये बोला गया है कि ये रवि की घड़ी की दुकान में दो घड़ियां हैं, जो क्या है, दो दीवार घड़ियां हैं, जो कि क्या लाई गई हैं, मरम्मत के लिए लाई गई हैं। अब एक घड़ी में कुक्कू, जो कुक्कू मतलब कि जो आपकी चिड़िया होती है वो कितने मिनट बाद, 16 मिनट बाद जो है बाहर निकलती है, और दूसरी घड़ी में कुक्कू प्रत्येक 18 मिनट बाद क्या होती है, बाहर आती है। अब समय क्या हुआ है, 12 बजे, 12 बजे जो है बाहर निकली है, दोनों एक साथ कब निकली हैं, 12 बजे जो है बाहर निकली हैं, तो फिर वे दोनों एक साथ कब बाहर निकलेंगी, फिर दोनों वे एक साथ कब बाहर निकलेंगी, ये हमसे पूछा जा रहा है। तो आपको बताना है कि भैया समय हमारे 12 बजे जब वो एक साथ बाहर निकली हैं, एक जो है कितने मिनट बाद, एक जो है कितने 16 मिनट बाद बाहर निकलती है और दूसरी जो है कितने मिनट बाद, हमारे 18 मिनट बाद बाहर निकलती है। तो हमें बताना कि 12 बजे एक साथ वे कब आएंगी, मतलब 12 बजे के बाद वे एक दोनों एक साथ कब निकलेंगी। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको पहले से सॉल्व करना है, आंसर बताना है कि आप एलसीएम लेके सॉल्व कीजिए, बताइए इसमें क्या आंसर आएगा ताकि हम फिर इसके करेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक है।
ठीक है, आइए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को, जानते हैं क्या आंसर आएगा। क्या बोला जा रहा है, एक रवि की तो घड़ी की दुकान में दो दीवार घड़ियाँ हैं, मरम्मत के लिए लाई गई। एक घड़ी में कुक्कुक प्रत्येक 16 मिनट बाद बाहर निकली और दूसरी में कुक्कुक प्रत्येक 18 मिनट बाद बाहर निकलती है। दोनों कुक्कू दोपहर 12 बजे बाहर निकली थी, फिर दोनों एक साथ कब बाहर निकलेंगी? कुछ नहीं करना है आपको, बस इतना सा करना होगा कि सर दोनों कुक्कू का टाइम पूछा गया है कि कब एक साथ कब बाहर निकलेंगी। दोनों एक साथ कब निकली थी? पहली बार 12 बजे बाहर निकली थी। दोनों एक साथ कब बाहर निकली थी? 12 बजे एक साथ क्या कर रही थी? बाहर निकली थी। कि सर आप कह रहे हो कि 12 बजे एक साथ बाहर निकली, ठीक है, हमने मान ली। फिर उसके बाद क्या करोगे आप? सर 12 बजे से अब वह दोनों एक साथ कब बाहर निकलेंगी? कुछ नहीं करना है, 12 बजे का टाइम तो है ही है, ठीक है। अब एक निकलती है 16 मिनट बाद और दूसरी क्या निकलती है 18 मिनट बाद। इन दोनों का आप क्या ले लिए? एलसीएम। क्या बोल रहा हूं, 16 और 18 का आपको क्या लेना है? एलसीएम। क्या निकलेगा 16 और 18 का एलसीएम? तो हम कहेंगे 16 और 18 का जो एलसीएम निकलेगा वो क्या रहेगा हमारा? आइए बताइए क्या निकल सकता है 16 और 18 का एलसीएम, जिसमें हम 16 से भी डिवाइड दे जाएं और 18 से भी डिवाइड दे जाएं। सर आप क्या कर सकते हैं कि कुछ मत कीजिए आप, हम इस तरीके से समझेंगे। 16 18, सर आपने करा दो अट्ठे सोलह, दो नहीं दो इनाम अठारह, फिर आपको क्या आ जाएगा सर दो चौको आठ, दो दूनी चार और फिर दो, है ना, और फिर आप कह रहे हो नौ, मतलब कि तीन, तो कितना हो जाएगा आपका? दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह नवा की एक सौ चवालीस, यानी एक सौ चवालीस जो है वो सोलह के टेबल में भी है और अठारह के। तो किस प्रकार से, तो, तो आप क्या बोलोगे कि सोलह नवा की कितनी होती है, आप बोलोगे चवालीस, और अठारह, अठारह में जाएंगे तो आप कितने बोल सकते हैं आप, अठारह अट्ठे कितने होते हैं आपसे एक सौ चवालीस। तो वैल्यू क्या हो जाएगी सर, आपने इन दोनों को प्लस कर दिया, वैल्यू क्या निकल गई सर, सॉरी इसमें आपको डिवाइड नहीं करना है, हाँ केवल कितने निकले हैं 144 मिनट। कितने मिनट निकले हैं सर, 16 और 18 के एलसीएम के अकॉर्डिंग 144 मिनट। अब 12 बजे एक साथ निकली थी, अब 12 बजे के बाद वो कब निकलेंगे एक साथ सर, 12 प्लस 144 मिनट, वैल्यू क्या हो गई सर, आप क्या कहोगे कि 12 प्लस 144 मिनट, तो देखिए 12 प्लस 120 मिनट तो वो ये हो गए हमारे दो घंटे, है ना, बचे कितने 24 मिनट। तो सर 12 से 120 मिनट मतलब कि दो घंटे, तो 12 1 2 और 24 मिनट अलग से, तो दो बज के चौबीस मिनट, तो दो बज के चौबीस मिनट पे वो क्या होंगी, एक साथ दोबारा जो है बाहर निकलेंगी। कितने बजे, दो बज के चौबीस मिनट, ऑप्शन सी दो बज के चौबीस मिनट क्या बनेगा हमारा राइट आंसर, है ना। ऐसे ही हम समझते हुए जाएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम आगे बढ़ेंगे और बताएंगे कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बनेगा। ठीक है, ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए, एक बस डिपो से चेन्नई के लिए प्रत्येक 30 मिनट बाद क्या होती है, बस छूटती है। वहीं पूछताछ कर्मचारी ने एक यात्री को बताया कि चेन्नई की बस जो है 10 मिनट पहले जा चुकी है। क्या बोल रहा हूं, एक बस डिपो से चेन्नई के लिए प्रत्येक 30 मिनट बाद क्या हो रही है, बस छूट रही है। अब वहीं पूछताछ कर्मचारी ने एक व्यक्ति को बताया कि चेन्नई की बस जो है 10 मिनट पहले जा चुकी है। 10 मिनट पहले जा चुकी है मतलब कि वो उसने 40 मिनट बाद पूछ रहा है, मतलब 30 मिनट पहले और प्लस 10 मिनट कितने हो गए आपका, क्या बोलोगे, 30 मिनट और प्लस 10 मिनट कितने, 40 मिनट। ठीक है, फिर अगली बस जो है साढ़े दस बजे प्रातः जाएगी, सुबह कितने बजे जाएगी, साढ़े दस बजे जाएगी। तब उस पूछताछ कर्मचारी ने यह सूचना दी थी, तो वह समय क्या था, हमसे क्या बोला जा रहा है, अगली बस जो है कितने बजे जाएगी, साढ़े दस बजे जाएगी। अगली बस कितने बजे जाएगी, साढ़े दस बजे। तो हमसे यह पूछा जा रहा है कि मुझे यह बताइए कि उस पूछताछ कर्मचारी ने, मतलब कि उस कर्मचारी ने आ, क्या बोला जा रहा है कि तब हमसे पूछा जा रहा है तो उस पूछताछ कर्मचारी ने यह सूचना दी थी तो वह समय क्या था, जब यह सूचना दी जा रही थी तो वो समय क्या होगा, यह हमसे पूछा जा रहा है, है ना।
अब आपको यह बताना है कि हमारी अग, अगली बस जैसे प्रत्येक 30 मिनट पे जा रही है बस, जाती कि नहीं जाती है? अब वो ये बोल रहा है कि प्रत्येक 30 मिनट पे बस जाती है, अगली बस कितने बजे है? साढ़े दस बजे। कितने बजे है? साढ़े दस बजे। टाइम क्या क्या देके रखा हुआ है? ए दे के रखा है दस बीस का सुबह का, बी दे के रखा है दस दस का, फिर दे के रखा है हमारा दस बजे का, और फिर डी क्या दे के रखा है नौ पचास का। ये हमसे टाइम दिए गए हैं। अब हमसे पूछा गया है भाई तीस मिनट बाद, हर प्रत्येक तीस मिनट बाद जाती है। अब साढ़े दस बजे आपकी जो है बस जाएगी, तो साढ़े दस बजे बस जाएगी तो उसने कितने बजे पूछा होगा, ये बात आती है, है ना। तो हम क्या कह सकते हैं कि उसने कितने बजे पूछा होगा? सर देखिए, अगली बस साढ़े दस बजे, अगली दस कितने बजे? साढ़े दस बजे जाने वाली है। ये है हमारी नेक्स्ट बस, ठीक है। अब इस साढ़े दस बजे से पहले की जो बस होगी वो इससे पहले की बस कितने बजे गई होगी? हाँ या ना, राइट। अब वो ये कह रहा है कि सर सामने वाला पर्सन ये कह रहा है कि अब जो बस है वो कितने बजे जा चुकी है, मतलब कि दस मिनट पूछताछ कर्मचारी पहले, मतलब कि वो क्या बोला, एक यात्री को बताया कि चेन्नई की बस दस मिनट पहले जा चुकी है, यानी कि दस मिनट पहले, दस मिनट पहले मतलब कि तीस मिनट, जैसे कि आपके दस दस और प्लस के दस, तो कितने हो गए आपके दस दस। अब वो ये कह रहा है कि इससे तीस मिनट पहले जा चुकी है, इससे पहले कितने, मतलब उसने अगर मान के चलिए इससे दस मिनट पहले, तो इससे दस मिनट पहले मतलब कि तीस मिनट पहले जो है जा चुकी है, ये हमसे पूछा गया है इस बस के अकॉर्डिंग। तो आपको बस ये बताना है कि टाइम क्या हो रहा है हमारा, दस दस, दस बजे का या दस बीस का या फिर हमारे नौ पचास का, ये हमसे क्वेश्चन में है पूछा जा रहा है। तो हमको मालूम होना चाहिए कि हमारा राइट आंसर क्या बनना चाहिए, है ना। ठीक, बताइए क्या आंसर बनना चाहिए इसका। ठीक, तो क्या बोला गया मैंने, जैसे कि देखिए मैंने क्या बोला, साढ़े दस बजे नहीं अगली बस जाएगी, इससे तीस मिनट पहले दस बजे, ठीक है। तो वो सामने वाला इससे तीस मिनट पहले की नेक्स्ट बस कौन सी होगी, दस बजे। तो सामने वाला पर्सन क्या बोला कि तीस मिनट पहले जा चुकी है, तीस मिनट पहले जा चुकी है का मतलब कि ये कहना चाहता है कि सर वो बस पहले ही निकल चुकी है। तो आप क्या कह रहे हो कि सामने वाला पर्सन जो है कितने बजे जाके उससे मिला होगा, तो आपने क्या बोला कि दस दस। ऑप्शन बी क्या है, दस दस हमारा राइट आंसर है कि दस दस पे उसने क्या है वो मिलने गया है, ठीक है। ये हमारा क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा दस दस। ओके, इसी तरीके से हम नेक्स्ट आगे बढ़ रहे हैं और समझ रहे हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा।
जितने समय में सेकंड की सुई 480 डिग्री घूमती है उतने ही समय में मिनट की सुई कितने डिग्री घूमेगी, ये हमसे पूछा जा रहा है। अब आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा कि 6 डिग्री, 9 डिग्री, 8 डिग्री और 4 डिग्री। आपको मालूम होना चाहिए कि किस तरीके से इसका आंसर आएगा। बताइए क्या इसका आंसर आएगा ताकि हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, बताइए क्या आंसर आना चाहिए इसका। ठीक है, आइए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। अब बोला गया है कि जितने समय में सेकंड की सुई 480 डिग्री घूमती है। पहली मेरी बात तो क्लियर रखेंगे कि सर कि हमारा ये मालूम होना चाहिए कि एक सेकंड की सुई जो है, सेकंड की सुई की चाल कितनी है। सर आपको होगा कि सेकंड की सुई की चाल है 360 डिग्री पर मिनट। कितनी है? 360 डिग्री पर मिनट। अब 360 डिग्री पर मिनट है, ये इसकी चाल है। क्लियर है? अब तीन, एक मिनट में तो ये पूरी 360 डिग्री घूम चुकी है। क्या बोल रहा हूं मैं कि एक मिनट में, मिनट में, एक मिनट में क्या बोल रहा हूं, एक मिनट में कितना घूम चुकी है? 360 डिग्री। कितना घूम चुकी है एक मिनट में? 360 डिग्री। कौन? हमारी सेकंड की सुई। क्लियर है भाई? एक सेकंड की सुई एक मिनट में 360 डिग्री यानी कि 60 सेकंड में 360 डिग्री पूरा घूम चुकी है। अब बात आती है 480 डिग्री की। भाई सेकंड की सुई 480 डिग्री घूमती है तो उतने समय में मिनट की सुई कितने डिग्री घूमती है? अब मेरी एक बात समझना, एक मिनट में कितनी है? 480 डिग्री, वो 360 डिग्री घूम चुकी है। कौन? सेकंड की सुई। तो अब, अब कितने बच रहे हैं?
सर आप क्या कहोगे, अब कितने सेकंड बच रहे हैं? तो हम ये कहेंगे कि सर अब जो है हमारे 120 डिग्री बचे। कितना? 120 डिग्री, सही है ना, 120 डिग्री बच रहा है। 120 डिग्री में क्या आंसर आएगा, तो हमें यह पता करना है 120 डिग्री कितने मिनट का, मतलब कितने सेकंड या कितने मिनट के अकॉर्डिंग होगा। सर देखिए 120 डिग्री घूमना है उसे, 360 डिग्री वो घूम चुकी है, तो 120 डिग्री घूमने के लिए कितना टाइम और लगेगा? अब मेरी बात समझना, 60 सेकंड कितना, 360, एक सेकंड 6 डिग्री, है ना। तो अब बात इसी तरीके से हम समझते हैं, इसी तरीके से हम बात को समझते हैं और जानते हैं कि हमारी वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो एक सेकंड कितना है, 6 डिग्री है, एक सेकंड कितना है, 6 डिग्री है, तो एक डिग्री बराबर कितना हो जाएगा? ठीक है, आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए 360 डिग्री यानी देखिए प्रॉपर एक मिनट हो गया, प्लस 120 डिग्री, 120 डिग्री कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह, यानी कि 20 सेकंड, ठीक है। 120, एक मिनट प्लस 20 सेकंड, यानी कितना चली है सर सेकंड की सुई आपका, वो 480 डिग्री कितना समय लिया है उसने, एक मिनट प्लस 20 सेकंड, कितने सेक, एक मिनट, एक मिनट 20 सेकंड, ठीक है। कितना बोल रहा हूं मैं, एक मिनट 20 सेकंड, ओके। अब इधर आ जाते हैं अपन, है ना, एक मिनट 20 सेकंड हो गए। अब इधर आ जाते हैं। अब बोला जा रहा है कि तो उतने ही समय में मिनट की सुई, इतने ही समय में कितना बोल रहा हूं, उतने ही समय में मिनट की सुई कितनी डिग्री घूमती है, उतने ही समय, मतलब एक मिनट 20 सेकंड में मिनट की सुई कितना घूमेगी, कितने, एक मिनट 20 सेकंड में मिनट की सुई कितना घूमेगी, ये हमसे पूछा जा रहा है। अब एक मिनट में, मतलब मिनट की सुई जो है एक मिनट 20 सेकंड में कितनी डिग्री घूमेगी, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। देखिए एक मिनट 20 सेकंड का तो टाइम हो गया है कि भाई कितने समय में 480 डिग्री घूम रही है, 360 डिग्री एक मिनट में, 120 डिग्री कितने हो जाएगी, 20 सेकंड में, तो हो गया हमारा एक, ए, एक मिनट 20 सेकंड, है ना।
क्या बोल रहा हूं मैं, आपका एक डिग्री कितना हो गया आपका एक बटे छः, ठीक है, छः चंग छत्तीस मतलब छः डिग्री। तो अब आप समझते हैं एक, एक मिनट बीस सेकंड में हमारा मिनट की सुई कितनी, कितनी डिग्री घूमती है, एक मिनट बीस सेकंड में। क्लियर है? हम क्या जानेंगे कि इसका आंसर क्या बनेगा, तो आप ये कहेंगे, ठीक, तो हम क्या कहेंगे कि इसका आंसर क्या बनेगा। अब मेरी बात ध्यानपूर्वक समझना कि क्या बनेगा इसका आंसर। मैंने क्या कहा, पहले बात तो समझिएगा कि सर मिनट की सुई जो है, सॉरी मिनट की सुई एक मिनट में, मिनट में कितना डिग्री चलती है, छह डिग्री, ठीक है। इसे आप क्या कर सकते हो, इसे आप ऐसे लिख सकते हो साठ प्लस बीस अस्सी, छः दो सात आठ अस्सी सेकेंड, ठीक है। एक मिनट में कितना चल रही है सर, छः डिग्री। कोई दिक्कत इसमें बिल्कुल नहीं होनी चाहिए सर। एक मिनट में कितनी हो गई, अस्सी डिग्री। साठ सेकंड छः डिग्री, एक सेकंड सर छः अपॉन में साठ कितने हो गए, एक बटा दस। बस फिर क्या था, अस्सी सेकंड में कितना हो गया, अस्सी बटे में दस, सर आंसर आ जाएगा आठ डिग्री। आठ डिग्री क्या है हमारा राइट आंसर है।
क्या है सर? आठ डिग्री क्या है हमारा राइट आंसर है। ठीक है, फिर मैं एक बार फिर से मैं समझा देता हूँ आपको, ताकि आपको क्या कंफ्यूजन ना बने। ठीक है,
देखिए कुछ नहीं करा है हमने, क्या कहा है कि सर जितने समय में सेकंड की सुई चार सौ अस्सी डिग्री घूमती है, सेकंड की सुई तीन सौ साठ डिग्री पर मिनट, ठीक है, यानी कि सर तीन सौ साठ डिग्री प्लस एक सौ बीस डिग्री, ये तो हो गया हमारा क्या सेकंड की सुई के लिए एक मिनट। अब एक सौ बीस डिग्री के लिए कितना होगा सर, देखो एक मिनट
360। ठीक है, तो आपने क्या बोला, एक मिनट कितना होगा 360, तो ये हो जाएगा 60 सेकेंड अपॉन में 360 बराबर में एक डिग्री। ठीक है सर, 120 डिग्री के लिए क्या करा, 120 अपॉन में 360, ठीक है, मल्टीप्लाई में 60, ये से ये कैंसिल हो गया, छः कम छः, छः छंग छत्तीस और छः दूनी बारह, यानी वैल्यू बन गई सर आपकी एक मिनट बीस सेकेंड। इतने समय में 480 डिग्री घूम गई। तो सर मिनट की सुई का क्या रहेगा? सर कुछ नहीं, मिनट की सुई की चाल क्या है, मिनट की चाल क्या है, मिनट की सुई की चाल 6 डिग्री मिनट। टाइम हो रहा है टोटल 60 सेकंड प्लस 20 सेकंड, कितने हो गए 80 सेकंड। ऐसे ही 6 डिग्री पर मिनट है तो सर क्या वैल्यू क्या हो जाएगी, 6 डिग्री पर मिनट यानी कि एक सेकंड में 6 अपॉन में 60 यानी एक बटा दस, तो वैल्यू क्या हो गई सर 80 अपॉन में 10 बराबर में 8 डिग्री। ये हमारा राइट आंसर, इसीलिए हमारा ऑप्शन सी क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। ठीक है, ओके। ऐसे ही अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। एक पुजारी ने भक्त को बताया कि घंटी जो है 45 मिनट के नियमित अंतराल पर बजती है। क्या बोल रहा हूँ, एक भक्त पुजारी ने भक्त को बताया कि 45 मिनट के नियमित अंतराल पे क्या बजती है, घंटी बजती है। अंतिम घंटी 5 मिनट पहले बजी थी तो अगली घंटी सात बज के पैंतालीस मिनट पर बजेगी। अब मुझे पूछा जा रहा है पुजारी ने ये सूचना भक्त को किस समय दी थी। ध्यानपूर्वक इस क्वेश्चन को पढ़ें, बिल्कुल हमारे बस स्टॉप जैसा क्वेश्चन है। बताइए इसका क्या आंसर आएगा ताकि हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, बताइए क्या आंसर आना चाहिए इसका।
ठीक है, आइए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए क्वेश्चन में बोला गया है, पुजारी ने भक्त को बताया कि घंटी 45 मिनट के नियमित अंतराल पर बजती है। अंतिम घंटी पाँच मिनट पहले बजी थी। अब घंटी सात पैंतालीस पर बजेगी तो यानी कि सर देखिए 45 मिनट का अंतराल यानी कि घंटी, सॉरी, सात पैंतालीस पर अगली घंटी है बजने वाली, इससे 45 मिनट का ड्यूरेशन यानी कि कितने बज रहा है सर यहाँ पर सात बजे का टाइम। लेकिन वो ये बोल रहा है 45 अंतिम घंटी जो है पांच मिनट पहले बजी थी, यानी लास्ट घंटी कितने मिनट पहले बची थी, पांच मिनट पहले। यानी कि अगर ये सात बजे है तो सात से पांच मिनट पहले कितना हो जाएगा सर, प्लस पांच मिनट, यानी कि सात बज के ये हमारा क्या बनेगा राइट आंसर। तो सात पांच हमारा क्या बन रहा है, राइट आंसर निकल के आ रहा है कि अगली घंटी सात बज के पांच मिनट पर बजेगी। ओके ठीक है, इसी तरीके से हम नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये रहा आपके सामने। एक घड़ी में मिनट की सुई घंटे की सुई को पैंसठ मिनट में क्या कर लेती है, पार कर लेती है। एक घड़ी में मिनट की सुई घंटे की सुई को 65 मिनट में क्या कर लेती है, पार कर लेती है। तब घड़ी एक दिन में कितनी धीमी व तेज होगी, ये हमसे क्वेश्चन पूछा गया है। अब ध्यानपूर्वक बात देने वाली ये है, क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक घड़ी जो है, मतलब कि एक घड़ी में मिनट की सुई घंटे की सुई को क्या बोल रहा है, पैंसठ मिनट में पार कर लेती है। कितने मिनट में, 65 मिनट में क्या कर लेती है, पार कर लेती है। तब घड़ी एक दिन में कितनी धीमी हुई है, कितनी तेज होगी, ये हमें बताना है। क्वेश्चन करने का एक ही तरीका है, आपको दिया गया समय भी क्या है सर, कुछ नहीं करना है। यहां पर अब जो फॉर्मूला लगेगा वो फॉर्मूला होगा पैंसठ अपॉन में पैंसठ, सॉरी पैंसठ सही पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह माइनस दिया गया समय। मैंने आपको कॉन्सेप्ट में ये समझाया था कि सर ये फॉर्मूला कब अप्लाई होता है, जब आपसे ये पूछा जाए कि आपकी घड़ी कितनी धीमी है या फिर आपकी घड़ी कितनी तेज है, तभी जाके क्या कर पाते हैं आप इस फॉर्मूले को अप्लाई कर पाते हैं, है ना। मैंने ये समझाया था कि जो घड़ी कितनी घड़ी तेज है या कितनी घड़ी तेज है वो कहाँ से चेक करते हैं? सर आप एक समय होता है पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह, यहाँ इस समय के आधार पर आप वैल्यू को क्या करते हैं, चेक करते हैं। मैंने आपको ये समझाया, अगर समय का मान पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह से क्या है, कम है, या तो वैल्यू क्या रहेगी सर, आप कहोगे कि हमारी धीमी है, अगर अधिक है तो तेज है। याद रखिएगा इसका मान अगर प्लस में है, क्या बोल रहा हूं, अगर आपका क्या कह रहा हूं इसकी वैल्यू क्या है, प्लस में है, तो आप क्या कहोगे कि वैल्यू अगर प्लस में है तो घड़ी क्या है, तेज है, और माइनस में है तो धीमी। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करें, बताइए क्या इसका आंसर निकलेगा, तभी जाके क्या करेंगे हम इसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, बताइए कि एक घड़ी, एक घड़ी जो है मिनट की सुई घंटे की सुई को पैंसठ मिनट पार कर लेगी, तब घड़ी एक दिन में कितने धीमी या तेज होगी, ये हमें बताना है। तो बताइए सॉल्व करके इसका आंसर क्या आना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे दिया गया समय कितना हो जाएगा, दिया गया समय हो जाएगा आपका 65, और घड़ी एक दिन में, एक दिन में कितने घंटे होते हैं, तो सर 24 घंटे। अब करिए आप सॉल्व और बताइए क्या आंसर आएगा इसका। ठीक, आइए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को और बताते हैं इसका क्या आंसर आएगा। ठीक, जैसे कि क्या बोला गया है, हमारा टोटल कितने घंटे हुए हैं, 24 घंटे। ठीक है, चलिए पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह आपका क्या रहेगा, नियत समय, इसी के अकॉर्डिंग हम कितनी घड़ी हमारी आगे है पीछे ये हम चेक करते हैं। ठीक है, पैंसठ सही पाँच बटे ग्यारह माइनस के कितना टाइम है, 65, अपॉन में भी क्या रहेगा 65, और यहाँ पर कुल घंटे, कुल समय, मतलब कि कुल समय की बात की जा रही है, तो आप क्या कहोगे 24 आवर्स। याद रखिएगा कि हमारे जो आंसर की यूनिट होगी वो हमारे इसके अकॉर्डिंग ही चेक की जाएगी, है ना। ठीक, आप, आप इसे ध्यानपूर्वक देखेंगे तो यहाँ पर आप वैल्यू को इस तरीके से लिख सकते हैं, पैंसठ प्लस पाँच बटे ग्यारह माइनस सिक्सटी फाइव अपॉन में सिक्सटी फाइव, ये से ये कैंसिल हो गया, और हाँ मल्टीप्लाई में क्या चल रहा है हमारा? ट्वेंटी फोर। तो अब मैं बस यहाँ पे सॉल्व करने की कहूँगा कि पाँच अपॉन में ग्यारह मल्टीप्लाई में सिक्सटी फाइव सिक्सटी फाइव और मल्टीप्लाई में क्या है हमारा? ट्वेंटी फोर। इसके अकॉर्डिंग हम टाइम को जो है वैल्यू निकालेंगे, वो क्या रहेगी? सर आप ये कहोगे पाँच एकम पाँच, ये कितने हो गया? पाँच एकम पाँच और फिर पाँच दिया पंद्रह। ठीक, वैल्यू क्या निकल के आ गई सर आपकी? ट्वेंटी फोर अपॉन में, ट्वेंटी फोर अपॉन में तेरह एकम तेरह, फिर तेरह एकम तेरह और एक हमारा कितना हो जाएगा? चौदह। तो आप क्या बोल रहे हो? चौबीस हमारा घंटे। अब वो धीमी है या आपकी तेज है? तो आप कहोगे सर ये कह रहे हैं कि हमारी तेज है क्योंकि वैल्यू किसमें है? प्लस में आई है। तो हम क्या कह रहे हैं, वैल्यू प्लस में आई है, तो आप क्या कह रहे हैं कि हमारा क्या आंसर आएगा? चौबीस अपॉन में वन फोर्टी थ्री घंटे तेज, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। ठीक है, इसी तरीके से अब हम क्या करेंगे, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को, हमारी आने वाली जो नेक्स्ट क्लास है उसमें क्या करेंगे, हम डिस्कस करेंगे। आज की क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। धन्यवाद।